Hello friends, welcome back my YouTube channel. Baby conceive के जो symptoms है कई महिलाओं में कई सटीक साबित होते हैं और कुछ में नहीं। तो हम जो baby boy के रहते हैं, हार्मोनल चेंज जो महिलाओं में होते हैं, उन सभी पर बात करेंगे कि कुछ महिलाओं का क्या एक्सपीरियंस रहता है, जो दादी नानी के अनुसार क्या रहते हैं, मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस क्या रहते हैं और कुछ हमारे सब्सक्राइबर हैं जिनको baby boy होने पर उनके कौन से symptoms मैच करते हैं या नहीं। तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। पहले तो मैं यहाँ पर मेरी बात करूँगी कि मुझे बेबी गर्ल के समय मीठा खाना बहुत पसंद था और जब baby boy होने वाला था तो मीठा बिल्कुल भी नहीं पसंद था। ऐसा कहा जाता है कि अगर आप baby boy को कंसीव करने वाले हैं तो आपको मीठा खाना पसंद नहीं आता है, आप मीठे को अवॉइड करने लगते हैं और तीखा स्पाइसी मिर्ची वाला खाना पसंद करते हैं। ओल्ड व्यूज़ का भी यही कहना रहता है, तो उनके अनुसार तो ये बात बिल्कुल सही है क्योंकि मुझे भी मेरे baby boy के समय बहुत स्पाइसी और चटपटा खाना पसंद आता था, वहीं बेबी गर्ल के समय मुझे बहुत अधिक मीठा खाना पसंद आता था। तो ये बात काफ़ी हद तक सही है और कई महिलाओं में ये वाली चीज़ें देखी गई हैं कि baby boy के समय जो हार्मोनल चेंज होते हैं, जीभ का स्वाद और टेस्ट बदलता है, उसमें baby boy के समय उनको तीखा स्पाइसी खाना पसंद आता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट symptoms की। ऐसा कहा जाता है अगर आपको baby boy होने वाला है तो जो भी आपके घर में मसाले भुने जाते हैं या कुछ ऐसी सब्जियां रहती हैं, दालें रहती हैं, उनको खाने के बाद आपको बिल्कुल उल्टियाँ होने लगती हैं, आपको उस समय पसंद नहीं आती हैं। तो ये बात भी कई हद तक मेरे केसेस में सही हुई है क्योंकि मुझे भी दाल और ये जो मसाला भुन आता था सब्जियों का वो पसंद नहीं आता था। तो कुछ महिलाओं में ऐसा होता है कि उनको हार्मोनल चेंज होने के साथ साथ किसी किसी महिलाओं को तो इस समय ये वाली जो स्मेल रहती है मसाले वाली, किसी को बहुत अधिक पसंद आती है, उसमें से उनको महक आती है और किसी किसी को उल्टी होने लगती है, उबकई आने लगती है। तो मेरे केसेस में तो मुझे नहीं पसंद आती थी। और ओल्ड व्यूज़ की बात करें तो उनका भी यही कहना रहता है कि अगर baby boy होने वाला रहता है तो आप जो भी आपके घर में मसाले बनते हैं, सब्जियां बनती हैं, तो उसकी स्मेल आपको पसंद नहीं आती है। तो ये सेकेंड और फर्स्ट symptoms तो बिल्कुल मेरे साथ सही हुआ है। इसके साथ ही ओल्ड व्यूज़ का कहना है कि अगर आप baby boy कंसीव करने वाले रहते हैं, आपके हार्मोनल तेज़ी से बदलाव होते हैं, आप छोटी छोटी बात में समझने की बजाय बहुत अधिक गुस्सा करने लगते हैं, चिड़चिड़े हो जाते हैं। तो ये कई महिलाओं में ये बिल्कुल सही है क्योंकि जब baby boy के हार्मोनल चेंज अलग होते हैं, शरीर में तेज़ी से विकसित होने लगता है, मेटाबॉलिक का जो विकसित होने में ज़्यादा समय लगता है baby boy को, तो महिला के शरीर में कई उतार चढ़ाव देखने को मिलते हैं। तो उसमें ये वाला जो थर्ड वाला लक्षण है, ये तो मुझमें बिल्कुल भी सटीक नहीं हुआ, क्योंकि मुझे ज़्यादा गुस्सा नहीं आता है और ना ही इन चीज़ों में मैं वो बिलीव करती हूँ, क्योंकि कुछ महिलाओं में देखा गया है, लेकिन हमारा आसपास की कई महिलाएँ हैं, हमने भी उनको देखा है हमारे परिवार में कि जब उनको baby boy होने वाला था तो छोटी छोटी बात में चिड़चिड़ापन होना, गुस्सा आना या इरिटेट्स होना, ऐसी चीज़ें वो करने लगती थी। तो ये वाला symptoms भी कई महिलाओं में सही होता है। सो फ्रेंड, आज की वीडियो में बस इतना ही। यहाँ पर मैं आपको तीन ऐसी ही बात बताने वाली थी जो मुझे मालूम है और जो दादी नानी के बेसिस पर भी बिल्कुल सही होती हैं। आपके क्या एक्सपीरियंस है, आपको कैसा फील होता है इन चीज़ों में, तो आप हमें कमेंट्स कर कर बता सकते हैं ताकि सभी महिलाओं की हेल्प हो सके जो जानना चाहती हैं कि baby boy होने वाला है बेबी गर्ल। वीडियो एक अनुमान लगाने के लिए है, gender prediction को कोई बढ़ावा नहीं दिया गया है, क्योंकि एक कंप्लीट फैमिली होने के लिए भाई बहन का होना बहुत ज़रूरी है और सभी पेरेंट्स चाहते हैं कि एक भाई और एक बहन हो, और जहाँ दो कन्या हो वहाँ पर एक बालक भी होना ज़रूरी है। तो ये बस एक अनुमान लगाने के लिए है, gender prediction का कोई बढ़ावा नहीं। आपके क्या एक्सपीरियंस है आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। काफ़ी सारी महिलाओं के कमेंट्स आते हैं, उनके कुछ एक्सपीरियंस मेरे से बिल्कुल मिलते जुलते हो सकता है उनको आने वाली संतान baby boy हो, लेकिन मैं यही सब के लिए प्रे करती हूँ कि सभी जो भी हमारी वीडियो देखते हैं उनके सभी आंसर के हम उनको क्वेश्चन के जवाब दे सकें, सभी को पूरा आंसर मिल सकें और सभी लोग खुश रहिए, अपना ध्यान रखिए, अपने बेबी का ध्यान रखिए। Thanks watching for this video.